तो देखे आप लुगको हम दिखा रहे हैं ये डुम्री भीघान सभा का दोरा चल रहा है पूरा और यहां हम लोग को एक आदमी दिखा जो एगद Hamm हम यूनिग हमको लगाUp तो हम चाहते हैं उनसे बातकरने के लिए बातकरते हैं उनसे राता जोहार्य महरीट कि यह घार कहा लगो हमर मिर्डそれで ओमरी जॉल्ध हादि अच्छा मने जयराम मातों के पाट्व केद्टें परचार पसंदों कर से जंेक में गफट तो उदे दू-3 साल पहिले मने की वेकर भैल है तो ओकर पहिले तो कौन पाटी परचार करो है तो हम तो ओकर पाच में आ लिए तक बाद हो सीट दे दिया जगरनाथ मातो तो हम उझे एमेन थे हाँ उसके बाद में हम जब देखें हम भासन सही अच्छा लगा तो हम सब कुछ संदी और रिष्टा सब चोड़ दिया हम आगे जैराम मातों के साथ अच्छा तो अभी मने जैराम मातों के बिचार धारा आपको बढ़िया लग रहा है तो जैमेम जब छोड़ के आप आए इसमें तो जैमेम के लोग आपको नहीं आए बहलाने फुसलाने बात करने के लि सब्सक्राइब करने के लिए क्या आपको पाटी तरफ से पाटी फंडिंग किया गया कि अपना दिल से अपने मन तंधन से हम पूरा पाटी अकेले मौहल में पूरा में चंहा करके रखे है भी कि आपने जितने भी नीजी मने 2 सगे सबंदि हैं उनको भी आप बोल रहे हैं कि आप प्रण भोट देजे वार्ट चलिए तो आप इस चीज का मने जो लोगों पुरा बन्हा से बना के पाटी आपको बना के दिया कि आप खुद बनवाएं पाटी का पाटी अभी तो कल जराम मातों से खली बात हुआ है लेकिन बैठा भी हुआ साथ में और बात भी हुआ है ऐसा कोई एसी नहीं हमको कोई ऐस जराम मातों के साथ में उनके जो सभा है उनका जो दौरा चल रहा है उस दौरा में मतलब भूं रहे हैं चलिए तो मतलब इस बार आपको लग रहा है कि डुम्री बिधान सभा में जराम मातों ही बिधायक बनेंगे बिधायक क्या अगला बार भी बनता है अगला बार मेरा पर्चार इतना हुआ जो जराम मा भी जानता होगा उसने बोला था जो क्या बोलता है वो क्या छाप बोला है एक आदमी बोला पला है चंदर परकाश्योधरी हम लोग के उमर में सामने बाट किया होगा और अगर अच्छा से ढंग से बात किया होगा चाहें क्या किया है वो बता दीजिए हाथ खड़ा करके तो मेडिया होला हमको बोला बल तुमको कौन बोला हम बोल रहे हैं जहराम को कैसे जहराम को जितना मा बाप ने शिखाया ने उतना जहराम बोलने के लिए सिखाया है किस से की सतरा से बात करना चाहिए कोई नेता के पास ओकात नहीं था अब नेता बोलने के लिए सीख रहा है अधिकलीय कोई अकल है बोलने के लिए कोई भासाद नहीं है उसको पास कोई सबद अगर बोल देऊ कोई सबद नहीं उसके पास बोलने के लिए वो थोड़ा बहुत सिख रहा है तो जैराम के भासा से सिख रहा है और जैराम को लोगों के सिख रहा है हम लोग से हम लोग से सिख रहा है समझें कि जैराम हमको सिखा रहा है जो लेकिन उनलोग भासन थीक था लेकिन उसका लड़का और उसका पत्नी का वह भासन सही नहीं है क्योंकि उनलों कोंगे का कुस अकल नहीं है कोई चीद का अकल नहीं उनलों का कसे की स्केमाज मां उतना मेरा बाप मे रख दिया दौलत ने जो हम भोट से निवोट से खरिच सकते हैं लेकिन ओशा नहीं है देख मैया उजने निकाल दिया अभी भपा उजना निकालने वला है ठीक है वो भी निकल जाएगा थोड़ा देर में क्योंकि अलेक्षा मेन है वो भी बहुत जल आ रहा है चलिया बहुत-बहुत दन्माद पांच हजर मिलने वाल आपरी है आपरी पांच हजर मिलेगा मैया उजना में इमाइना पांच हजर घुसेगा